तो दोस्तों, मैं अपने चैनल पे काफ़ी तरीके की गन बना चुका हूँ, लेकिन इस वीडियो में मैंने एक अलग तरीके की गन बनाई है। आप लोग को bamboo स्टिक के बारे में तो पता ही होगा। तो मैंने इस वीडियो में bamboo stick launcher gun बनाई है और इसको बनाने के लिए मैंने रबड़ बैंड का इस्तेमाल नहीं किया है और ये चलेगी कैप गन से। तो कैप गन के बारे में तो आप लोग को पता होगा। तो कैप गन ही इस bamboo स्टिक को चलाने का काम करेगी और ये देखने में काफ़ी ज़्यादा लाजवाब लगता है क्योंकि ये पटाखे की आवाज़ के साथ चलता है और इसमें से धुआं भी निकलता है, जो कि इसे देखने में और ज़्यादा खूबसूरत बनाता है। तो चले फ्रेंड्स, अभी वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इस bamboo stick launcher gun को हम किस तरीके से बनाते हैं। तो चले फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले मैंने इसे बनाया था। अगर आपने इसके वीडियो नहीं देखी, आपको नहीं पता ये क्या चीज़ है, तो मैं इसके वीडियो की लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां जाके देख सकते हो। तो सिंपली इसी की सहायता से हम यहाँ पे इस गन को बनाने वाले हैं। तो इसके अनुसार यहाँ पे मैंने एक छोटी सी जो पतली वाली जो पर्दे वाली जो पाइप होती है उसे मैंने ले ली है और इसके अनुसार मैंने ना, नाप लेकर के यहाँ पे इसे मैंने कटिंग कर दिया और इसको मैं बीचों बीच से थोड़ा सा आगे इस साइड यहाँ पर मैं लगाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हमें जिस जगह पे लगाना है वहाँ पे मैं एक निशान लगा दे रहा हूँ कुछ इस तरीके से, और फिर यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके से मार्किंग कर दे रहा हूँ और इसे हमें इतने एरिया को कट करके निकाल देना है। तो पहले तो मैं इसे ग्राइंडर से कटिंग कर दूंगा अच्छे से और फिर बाद में हमें इसे रेती की मदद से अच्छे से फिनिशिंग देना होगा इसमें, ताकि ये हाथ में लगे ना, हाथ वाथ इसे कटे ना। तो चलो अभी यहाँ पे मैंने इसे कट कर दिया है और बाद में हम इसे रेती की मदद से अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे। यहाँ पे मैंने फिनिशिंग दे भी दिया है, तो मैं आप लोग केवल बता दे रहा हूँ। तो अब दोस्तों यहाँ पे हमें इसे लगाना है, तो इसको लगाने के लिए हम यहाँ पे पेपर रोल का इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले इसके अंदर जो चलेगी वो हमारी bamboo स्टिक चलेगी, तो उसको हमें इसके अंदर डालना होगा। इसीलिए हम bamboo स्टिक की सहायता से ही एक पेपर रोल बनाएंगे जिसके अंदर bamboo स्टिक आसानी से चली जाए। तो यहाँ पे मैंने bamboo स्टिक की सहायता से एक पेपर रोल इस तरीके से तैयार कर लिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अब इसके अंदर bamboo स्टिक आसानी से चली जा रही है। ये bamboo स्टिक आपको अमेज़न पर मिल जाएगी, तो वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से bamboo स्टिक डाल करके हमको फिर उसमें ये जो हमने आगे पीतल का बनाया है इसमें भी हमको bamboo स्टिक डाल करके यहाँ पे हम चिपका देंगे फेविक्विक से, ताकि दोनों बिल्कुल सीध में चिपके। और जब भी हम bamboo स्टिक डालें तो वो पेपर के अंदर रोल में भी जाए और फिर वो पीतल वाला जो हमने बनाया उसके अंदर भी चला जाए। इसीलिए मैंने इस तरीके से इसे लगाया है ताकि दोनों बिल्कुल सीध में चिपके। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आपके पास सीमेंट होगा तो आप इस तरीके से इसके इसके ऊपर सीमेंट लगा करके फेविक्विक से अच्छे से चिपका सकते हो, जैसे कि मैं चिपका रहा हूँ। तो मेरे पास तो लोहे का चूर है, मैं उससे चिपका रहा हूँ। आपके पास अगर सीमेंट हो तो आप सीमेंट से भी चिपका सकते हो, वो भी मजबूत होता है। तो अभी यहाँ पे मैं इसे घिस ले रहा हूँ और इसकी ज्वाइंट अच्छे से मजबूत हो चुकी है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने इसे अच्छे से इसके ज्वाइंट को मजबूत कर दिया है, लेकिन अभी हम इसे और ज़्यादा मजबूत करने वाले हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक पेपर थोड़ा सा ऊपर यहाँ पे हम लपेट लेते हैं, क्योंकि ऊपर वाला एरिया जो हमारा वो थोड़ा छोटा है नीचे वाले से। तो सबसे पहले हमें इसको बराबर करना होगा। तो यहाँ पे मैं ऊपर भी पेपर लपेट ले रहा हूँ और अभी यहाँ पे मैं आप लोग को दिखा दे रहा हूँ कि ये दोनों बराबर हैं बिल्कुल। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं फेविक्विक लगा करके इसे बिल्कुल ठोस मजबूत कर दे रहा हूँ। तो ये बिल्कुल अभी ठोस हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये नीचे वाले से ऊपर वाला बिल्कुल बराबर हो चुका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये बिल्कुल उसके लेवल में आ गया है। तो अब हम इसके ऊपर एक और पेपर रोल लपेट देंगे। तो अभी आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ। तो चलो सबसे पहले मैं इसे लपेट देता हूँ और इसे हमें थोड़ा मोटा करना है, इतना मोटा करना है जिससे कि पाइप के अंदर चला जाए। तो इसीलिए मैं इसके ऊपर पेपर लपेट रहा हूँ। तो चलो यहाँ पे अभी मैं फेविकोल लगा दे रहा हूँ और इसको आपको तब तक लपेटना है जब तक ये इतना मोटा ना हो जाए जिससे कि ये पाइप में आ, बिल्कुल आ, मतलब कि कस के ना जाए, बिल्कुल कसा हुआ रहना चाहिए पाइप में। तो अभी देख सकते हो यहाँ पे इतना मोटा हो चुका है। अभी मैं यहाँ पे मैं पाइप का नाप लेकर के इससे इस जगह से कट कर दूँगा। तो चलो यहाँ पे मैं निशान लगा दे रहा हूँ और इसे मैं ग्राइंडर की मदद से कट कर दे रहा हूँ। और दोस्तों इसको कट कर देने के बाद हम इसे और मजबूत अगर करना चाहते हैं तो फिर से ऊपर से हम फेविक्विक गिरा देंगे तो ये और ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जिस तरीके से मैं फेविक्विक गिरा रहा हूँ तो इससे बिल्कुल मजबूत हो जाता है, वो कागज़ वाला जो लचक होता है वो चला जाता है, वो नहीं रहेगा। तो अभी दोस्तों यहाँ पे मैंने इसे इतना मोटा रखा है कि ये इस पाइप में आसानी से चला जाए और इसे हमें थोड़ा अंदर के साइड में रखना है। तो अभी इसको अंदर डाल देने के बाद हम इसे फेविक्विक से अच्छे से चिपका देंगे चारों तरफ से और इसे अच्छे से मजबूत कर देंगे। पेपर वेपर पे भी डाल के हमें इसे अच्छे से मजबूत कर देना है और आगे के साइड से भी हम फेविक्विक डाल देंगे जिससे कि अच्छे से पाइप के अंदर जाके चिपक जाए और ये बाद में निकले नहीं। और दोस्तों अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ऊपर के साइड में यहाँ पे मैंने एक छोटा सा होल कर दिया और इस जगह पे हम एक कील लगा देंगे, क्योंकि इसके पीछे जब हम इसकी ट्रिगर बनाएंगे जो कि इसको झटके से इसके कैप गन को प्रेशर दे के उसको बजाने का काम करेगा, तो ये क्या होता है कि झटके से आगे निकल सकता है। तो उसको हम लॉक करने के लिए यहाँ पे हम एक कील लगा देंगे जिससे कि ये लॉक हो जाए और ये झटके से आगे ना निकले। तो कील लगा देने के बाद बस हम इसे कट कर देंगे, इतना काफ़ी है इसकी मजबूती के लिए। तो अभी यहाँ पे मैं इसके कील को कट कर दे रहा हूँ और उसके बाद हमें इसे फेविक्विक लगा देना है यहाँ पर ताकि इसकी कील बाद में निकल ना जाए। तो अब दोस्तों हमें पेपर का रोल इस तरीके से बना लेना है एक बिल्कुल स्टिक की तरह। तो यहाँ पे मेरे पास लकड़ी कोई स्टिक है नहीं, इसीलिए मैं इसे पेपर का ही रोल करके बना ले रहा हूँ। तो अभी यहाँ पे एक रोल मैं इसके ऊपर और लपेटूंगा जिससे कि इसका साइज़ जो है वो थोड़ा मोटा हो जाए। तो चलो इसे भी मैं कंप्लीट कर ले रहा हूँ। और दोस्तों इसको कंप्लीट कर देने के बाद हम इसके ऊपर भी इसको फेविक्विक गिरा करके अच्छे से पूरे पे फेविक्विक गिरा करके इसे मजबूत कर लेंगे। तो चलो अभी यहाँ पे मैं इसके चारों तरफ अच्छे से फेविक्विक गिरा करके इसे अच्छे से मजबूत कर दे रहा हूँ।
और दोस्तों यहाँ पर हमें एक lohe ki kil आगे के साइड में इस तरीके से लगा देनी है। तो अभी कील का क्या काम है आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक कील लगा दी है और इसके सभी तरफ मैं फेविक्विक लगा करके इसे अच्छे से मजबूत कर दे रहा हूँ, जिससे कि ये ठोस हो जाए और वो पेपर वाली लचक इसके अंदर ना रहे। तो चलो यहाँ पे मैं इसके चारों तरफ फेविक्विक गिरा करके इसे अच्छे से मजबूत कर चुका हूँ। अब दोस्तों जो फेविक्विक है वो थोड़ी मोटी परत जम गई है, तो उसे हम घिस करके बिल्कुल स्मूथ कर लेंगे, क्योंकि इसका स्मूथ होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये अंदर सरकने का काम करेगी gun के अंदर, आगे पीछे ये सरकेगी, तो इसके लिए हमें इसे स्मूथ करना ज़रूरी है। तो रेती की मदद से घिस करके मैंने इसे स्मूथ कर दिया है। और इस तरीके मैं एक और पेपर का रोल बना लिया हूँ और इसी के अंदर हमें इसको इस तरीके से डाल के इस तरीके से सरकाना है। ये मतलब अंदर सरकने का काम करेगी, तो इसलिए मैंने उसे स्मूथ कर दिया है ताकि अंदर अच्छे से स्मूथली आगे पीछे मूव हो सके, सरक सके। और इसको हमें पीछे के साइड में यहाँ पर हम इसे लगा देना है। और यहाँ पर इसे भी हम फेविक्विक डाल करके वही काम करेंगे जैसे हमने आगे किया, अच्छे से हम इसे मजबूत कर देंगे। और फेविक्विक हमें इतना डालना है जिससे कि इसकी जो पाइप में है वो पकड़ अच्छी बन जाए और वो अच्छे से मजबूत हो जाए। और उसके बाद यहाँ पीछे थोड़ा एक्स्ट्रा पेपर है, इसे हमें कट करके निकाल देना है। यहाँ पे मैं कट करके निकाल दे रहा हूँ। तो दोस्तों अब ये जो हमने रोल बनाया है पेपर का, इसको हमें इसके अंदर डाल देना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से आगे वाले साइड में जाके लड़ रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने दो छोटे-छोटे पेच ले लिए और उनको काट करके मैं थोड़ा छोटा कर दे रहा हूँ। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस जगह पे मैंने होल कर दिए हैं दो, बिल्कुल सामने सामने साइड में। तो यहाँ पे फेविक्विक गिरा करके इन पेज को हमको इसमें लगा देना है। तो अभी इसका यूज़ आप लोग को समझ में आ जाएगा कि क्या यूज़ है। तो चलो सबसे पहले मैं इस पेज को यहाँ पर लगा दे रहा हूँ। अच्छे से फेविक्विक से हमें इसे चिपका देना है ताकि पेज झटके से कभी बाद में निकल ना जाए। तो चलो यहाँ पर मैं इसे कंप्लीट कर दे रहा हूँ। तो इसी तरीके से दोस्तों दोनों तरफ हमें पेच को लगा देना है और पेच की साइज़ हमें ज़्यादा बड़ी नहीं रखनी, वरना वो अंदर जा करके उस चीज़ से लड़ेगी जो हमने पाइप अंदर बनाया हुआ है और जो हमने अलग से बनाया हुआ है जो पेपर का रोल करके, वो जाकर उससे लड़ेगी, वो स्मूथली काम नहीं करेगा। तो इसलिए हमें इसका साइज़ जो है वो छोटा रखना है। और उसके बाद ये जो हमने पेपर का रोल बनाया है इस चीज़ को हमें यहाँ पर इस तरीके से कटिंग कर लेनी है, क्योंकि यहाँ पे हम रबड़ बैंड फंसाने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये जगह बन चुका है अच्छे से, ये बिल्कुल मजबूत है क्योंकि हमने इसमें फेविक्विक डाल दिया था। अब दोस्तों हमें इसके, इसके अंदर इस तरीके से इसे डाल देना है और उसके बाद हम यहाँ पे दो रबड़ बैंड लेंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने दो रबड़ बैंड ले लिया है और इन दोनों के ऊपर के साइड में हमें इस तरीके से गांठ बांध देनी है। आप चाहो तो बिना गांठ बांधे भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन यार वो उतना अच्छे से वर्क नहीं करेगा यार, इसलिए मैं इसे अच्छा थोड़ा बनाने के लिए ऊपर मैंने गांठ लगा दिया है और इन दोनों तरफ हमने इस तरीके से रबड़ बैंड को लगा दिया है। तो दोस्तों इसी के लिए यहाँ पे मैंने पेंच लगाया था ताकि रबड़ बैंड अपनी पकड़ वहाँ पे बना सके। तो अब दोस्तों इसे हमें कुछ इस तरीके से चलाना है और ये चीज़ जो हमने पेच लगाई थी वो जाके आगे उस चीज़ से लड़ रही है जो हमने शुरू में ही वीडियो में यहाँ पे इसे मैंने लगाया था।
तो अब दोस्तों ये जो इस तरह की रिंग कैप होती है, इसको हमें इस तरीके से इसे पीछे खींच करके यहाँ पे हमें रिंग कैप लगा देना है। और बस ये अभी बन चुका है हमारा चलने के लिए कंप्लीट है, चलने के लिए तैयार हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है, इस तरीके से कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों हमें bamboo stick ले लेनी है और सबसे पहले तो हम इसका नाप ले लेंगे bamboo stick जहाँ तक आ रही है, जिससे कि ये ज़्यादा अंदर तक bamboo stick ना जाए जब हम इसे इसके अंदर डालें तो। तो यहाँ तक लगभग ये आएगी। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही निशान लगा रखा है। एक बार फिर से मैं निशान लगा के, के आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ ताकि आप लोगों को समझने में आसानी रहे। तो दोस्तों निशान मैं इसलिए लगा रहा हूँ ताकि जब भी हम इसके अंदर bamboo stick डालें तो हमें पता रहे कि bamboo stick कितनी अंदर गई है। तो इस निशान तक हमें bamboo stick को अंदर डालना है। बस ये निशान पाइप के लास्ट छोर तक रहेगी, तो इसका मतलब bamboo stick पूरी तरीके से अंदर जा चुकी है। तो बस इतना काफ़ी है। अब यहाँ पे हमने पीछे रिंग कैप लगाई दिया है। अब ये हमारे चलने को तैयार है। बस हमें इसे पीछे इस तरीके से खींच करके इसे झटके से छोड़ देना है। ये जाके वहाँ रिंग कैप पे लड़ेगी, रिंग कैप ब्लास्ट होगी और आगे जो हमारा bamboo stick लगा है वो आगे तेज़ी से निकलेगा आगे की ओर। तो चलो अभी हम इसे टेस्टिंग करके देखते हैं और इसे चला के देखते हैं।
तो दोस्तों I hope कि आप लोग को हमारे ये bamboo stick launcher gun जरूर से अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना मत भूलना। तो फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।